माइकल जैक्सन कौन था ये सवाल अगर किसी बच्चे से भी पूछें तो वो इसका जवाब दे देगा जाहिर है दुनिया की प्रसिध पॉप सिंगर और डांसर माइकल जैक्सन की लोग प्रियता का अंदाजा लगाया जा सकता है ये बात भी सच है कि माइकल जैक्सन की लोग प्रेयता उनके चुहने वाले सिर्फ उनके गानों और डांस की मूव्स पर ही नहीं बलके उनके स्टाइल और अदाओं पर भी फिदा थे माइकल की हैट उनके चेहरे पर गिरे बाल ने धीरे धीरे स्टाइल स्टेटमेंट का रोप ले लिया आज भी जब लोग माइकल के कानों पर जूमते हैं तो हैट पहना नहीं भूलते और इनी सब के साथ फेमस था माइकल जैक्सन का 45 डिगरी पर खड़े होने वाला डांस टेप लेकिन क्या आप जानते हैं कि माइकल जैक्सन के डांस टेप कैसे कर लेते थे आज हम आपको इसी बात की जानकारी देंगे तो चलिए देखते हैं कि आखिरकार ये जबरदास से डांस टेप माइकल जैक्सन किस तरीके से करते थे पॉप स्टार माइकल जैक्सन की मून वॉक के अलावा और भी कई डांस मूव हैं जिनके दुनिया भर में दिवाने हैं माइकल के कई फैंस तो आज पिए उनके डांसिंग स्टाइल को कॉपी करने की कोशिश करते हैं खासतोर पर 1987 में आये म्यूजिक वीडियो स्मूद क्रिमिनल में माइकल जैक्सन का एंटी ग्रेविटी मूव जिसमें वो 45 डिग्री के अंगल पर आगे की ओड जुकते हैं बावजूद इसके उनकी रीड की हड़ी सीधी रहती है लेकिन 1987 में जारी म्यूजिक वीडियो स्मूद क्रिमिनल में माइकल जैक्सन ने वो डांस टेप किया था वो करना किसी के लिए आसान कताई नहीं इस स्टेप में माइकल जैक्सन सीधे खड़े रहते हैं और वो इसी मुद्रा में अपने शरीर को 45 डिग्री के कोन में आगे की तरव जुकाते हैं माइकल के ऐसा करने पर हर कोई हैरान रह गया कि आखिरकार माइकल जैक्सन ऐसा कैसे कर लेते हैं माइकल जैक्सन के निधन के बाद उनकी 45 डिक्री पर खड़े रहनी का हर कोई कारण धून रहा था। कुछ समय पहले चंडिगर इंस्टिटूट अफ एजूकेशन एंड मेडिकल रिसर्च ने माइकल जैक्सन के 45 डिक्री एंगल पर खड़े रहनी की वज़ब बताई। उन् की तरफ आसानी से छुप पाते थे। किंग ऑफ पॉप कहे जाने वाले माइकल जैक्सन 50 साल के उम्र में दुनिया को अलविदा कह गए। 25 जून 2009 को लोस अंचलेस में दिल का दौरा पाड़ने से उनका निधन हो गया। पॉप म्यूजिक को नई उचाईयां देते हुए जैक्सन ने कई बार अपना नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज भी करवाया। इतना ही नहीं वो 13 ग्रैमी अवार्ड अपने नाम करने वाले अब तक एक मात्र कलाकार हैं। तो दोस्तों माइकल जैक्सन के डांस टैप के पीछे का राज चान कर आप क